हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 6 का हिंदी बुक है और चैप्टर भी 6 है। चैप्टर का नाम है Phool Aur Kanta. इस कविता के रचयिता हैं हरियोध जी। ये इनका शॉर्ट नाम है, इनका पूरा नाम है श्री अयोध्या सिंह उपाध्याय। इस कविता का नाम Phool Aur Kanta दिया हुआ है, कांटे नहीं दिया है। अगर Phool Aur Kante देता तो इस नाम का एक मूवी है जो अजय देवगन की पहली फिल्म है। हम लोग बचपन से उसको देखते आ रहे हैं, लेकिन आज तक समझ में नहीं आया कि वह मूवी क्या बताना चाह रही थी। इस कविता को पढ़ने के बाद समझ में आया कि वह मूवी क्या बताना चाह रही थी। यह कविता भी कुछ वैसा ही शिक्षा दे रही है। इस कविता में मूल रूप से बताया गया है कि मनुष्य अपने ऊंचे कुल या परिवार से नहीं, अपने अच्छे कर्मों से सम्मान पाता है। बाकी हम लोग इस कविता को डिटेल में पढ़कर समझेंगे। हैं जन्म लेते जगह में एक ही, एक ही पौधा उन्हें है पालता, रात में उन पर चमकता चांद भी एक ही सी चांदनी है डालता। कवि कविता के इन पंक्तियों के माध्यम से बतला रहे हैं कि फूल और कांटा दोनों एक ही जगह में जन्म लेते हैं और एक ही पौधा उन्हें पालता है, अर्थात उनके माता-पिता एक ही हैं। रात की शीतल चांदनी भी उन पर एक ही समान पड़ता है। आगे दिया हुआ है, मेह उन पर है बरसता एक सा, एक सी उन पर हवाएं हैं बही, पर सदा ही यह दिखाता है हमें ढंग उनके एक से होते नहीं। कवि आगे बता रहे हैं कि उन पर बादलों से वर्षा भी एक सा होता है, बारिश की बूंदें उन पर एक सी पड़ती है, उन पर हवाएं भी एक सी लगती है, परंतु फिर भी उनके स्वभाव हमें एक सा देखने को नहीं मिलता। दोनों एक दूसरे से बहुत भिन्न होते हैं। अगली पंक्तियों में यहाँ पे दिया हुआ है, छेद कर कांटा किसी की उंगलियां, फाड़ देता है किसी का वरवसन, प्यार डूबी तितलियों के पर कतर, भंवर का है बेंध देता श्याम तन। आगे कवि कहते हैं कि कांटा अपने स्वभाव के अनुसार किसी की उंगलियों को छेद कर देता है तो किसी के बहुमूल्य वस्त्र को फाड़ देता है। तितलियां जो सुंदर फूलों के मीठे रसपान में खोई रहती है उसके पंख कतर देता है तो गुनगुनाते भंवरे के श्याम तन को छेद कर देता है। अगली पंक्ति में यहाँ पे दिया हुआ है, फूल लेकर तितलियों को गोद में, भंवर को अपना अनूठा रस पिला, निज सुगंधों और निराले रंग से है सदा देता कली जी की खिला। आगे कवि कह रहे हैं कि फूल अपने स्वभाव के अनुसार तितलियों को अपने गोद में बैठाकर आनंद का अनुभव कराती है, भंवरों को अपना मीठा रसपान कराती है, अपने सुगंध और अनोखे रंग अद्भुत खूबसूरती से सभी का मन प्रसन्न कर देती है। अंतिम चार लाइन में कवि यहाँ पे कह रहे हैं, है खटकता एक सबकी आंख में, दूसरा है सोहता सुर शीश पर। किस तरह कुल की बड़ाई काम ना दे, जो किसी में हो बड़प्पन की कसर। कवि अंतिम चार पंक्तियों में कविता के मूल भाव को समझाते हुए कह रहे हैं कि दोनों एक ही पौधे से उत्पन्न हुए हैं, फिर भी एक अपने दुर्व्यवहार के कारण सबकी आंखों में खटकता है, अर्थात लोग उसे पसंद नहीं करते, और दूसरा अपने अच्छे व्यवहार के कारण सबसे प्रेम पाता है, सभी उसे पसंद करते हैं, देवताओं के शीश पर चढ़ाया जाता है। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि कोई भी व्यक्ति चाहे वह कितना ही बड़े कुल में या खानदान में जन्म लिया हो, यदि उसमें सद्गुण ना हो तो वह कहीं भी सम्मान नहीं पा सकता, और यदि उसमें सद्गुण है तो वह चाहे कितना ही नीच कुल में जन्म लिया हो, वह सम्मान का अधिकारी है, वह अपने कुल का भी नाम रोशन करता है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है इसका शब्दार्थ, जो कि हिंदी और इंग्लिश में दिया हुआ है। आप इसको एक बार पढ़कर जरूर याद करें। और यहाँ पे इसका क्वेश्चन दिया हुआ है, इस कविता के मुख्य क्वेश्चन है ये। और नीचे में करो, इसमें भाव स्पष्ट करने के लिए कहा गया है। है खटकता एक सबकी आंख में, ये चार लाइन जो अंतिम लाइन है इसका भाव स्पष्ट करने के लिए कहा गया है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के देता हूँ। यह है चैप्टर 6 का क्वेश्चन आंसर। फूल और कांटे के जन्म एवं पालन पोषण में क्या-क्या समानताएं हैं? फूल और कांटे का जन्म और पालन पोषण में निम्न समानताएं हैं। दोनों एक ही जगह जन्म लेते हैं, एक ही पौधा उन्हें पालता है, चांद की चांदनी और बादलों की बूंदें उन पर एक सा पड़ता है। कांटा किस प्रकार का व्यवहार करता है? कांटा लोगों के उंगलियों में चुभ जाता है, किसी के बहुमूल्य वस्त्र को फाड़ देता है, तितलियों के पंख कतर देता है और भंवरों के श्याम तन को बेंध देता है। फूल का व्यवहार किस प्रकार का होता है? फूल तितलियों को गोद में लेता है, भंवरों को मीठा रसपान कराता है, अपने सुगंध और मनमोहक सुंदरता से सबको प्रसन्न कर देता है। फूल और कांटे के व्यवहार के अंतर से कवि हमें क्या समझाना चाह रहे हैं? दोनों के व्यवहार के अंतर से कवि हमें समझाना चाहते हैं कि मनुष्य को सम्मान ऊंचे कुल में जन्म लेने से नहीं मिलता, बल्कि अच्छे कर्म, अच्छे व्यवहार से मिलता है। प्रकृति ने फूलों के साथ कांटे क्यों बनाए हैं? प्रकृति ने फूलों के साथ कांटे को निम्न कारणों से बनाया है। कांटे हमारे लिए प्रेरक हैं। जिस प्रकार कांटे के दुर्व्यवहार के कारण उन्हें पसंद नहीं किया जाता, उसी प्रकार दुर्व्यवहार करने वाले प्राणियों के साथ होता है। कांटों के न होने से फूलों की महत्व को नहीं समझा जा सकता। इस कविता के रचयिता कौन है? इस कविता के रचयिता श्री अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी हैं। क्वेश्चन नंबर 3 करो, निम्नलिखित पदांशों का भाव स्पष्ट करो। है खटकता, ये लाइन वहाँ पे पूरा लिखा हुआ है, यहाँ पे मैंने शॉर्ट में लिखा है और इसका भावार्थ यहाँ पे लिख दिया है। यह पंक्ति कविता फूल और काँटा से लिया गया है। कवि यहाँ कह रहे हैं कि फूल और काँटा दोनों एक ही पौधे से जन्म लेते हैं। काँटा अपने कुकर्मों के कारण सबकी आंखों में खटकता है, जबकि फूल अच्छे कर्मों के कारण सर्वत्र सम्मान पाता है। ठीक उसी प्रकार मनुष्य ऊंचे कुल में जन्म लेने से सम्मान नहीं पा सकता यदि उसमें महानता की कमी हो। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से हेल्प मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए। हमारे चैनल के साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।